नमस्कार, मैं गोविंद सिंह मीना आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ और हमारी ऑनलाइन भूगोल की कक्षाओं की सीरीज़ को हम आज आगे बढ़ाते हुए पिछले वीडियो को कंटिन्यू करके हम भारतीय मानसून सिस्टम को समझने का आज हम प्रयास करेंगे। काफ़ी लंबे समय बाद आपसे रूबरू हो रहे हैं, तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और समझते हैं पूरे इंडियन मानसून के मैकेनिज्म को। यहाँ पे अगर हम बात करें तो भारतीय मानसून की उत्पत्ति के अलग-अलग सिद्धांत हैं। भारतीय मानसून क्या इम्पोर्टेंट रोल रखता है इंडियन पूरे क्लाइमेट में, ये हम सभी को पता है और हम इसके बाद एक बार फिर से उसकी चर्चा करेंगे। लेकिन अभी जो है हम मानसून उत्पत्ति के सिद्धांतों के विषय में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। उत्पत्ति सिद्धांत, तो मानसून की उत्पत्ति से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं हम कुछ टॉपिक के थ्रू कवर करेंगे। तो सबसे पहला मानसून की उत्पत्ति से संबंधित जो सिद्धांत आता है वो आता है हमारा तापीय सिद्धांत, या थर्मल थ्योरी इसको बोल देते हैं मानसून की उत्पत्ति की। इसका जो प्रतिपादन है ये लगभग <clears throat> सोलहवीं शताब्दी के आसपास ये जो पुरानी विचारधारा है इसका उदय हुआ। सर्वप्रथम एडमंड हैली करके एक विद्वान थे जिन्होंने इस विचारधारा का अपना मत रखा इस विचारधारा के ऊपर। बाद में ब्रिटिश विद्वान कई सारे हुए जिन्होंने इस पूरी विचारधारा का पोषण किया। स्पेशली इसमें डडले स्टाम्प और बेकर के नाम भी आते हैं। डडले स्टाम्प और बेकर ने इस विचारधारा का काफ़ी पोषण किया आगे जाकर के। ये विचारधारा मानसून की उत्पत्ति के विषय में क्या कहती है, आइए समझते हैं। इस सिद्धांत का पूरा मैकेनिज्म डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर, यानी कि मानसून की उत्पत्ति का जो मूल कारण है वो टेम्परेचर की वेरिएशन है दोनों गोलार्धों में। आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं। इस विचारधारा के अनुसार ग्रीष्मकाल में होता क्या है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक मैप डिस्क्राइब कर देता हूँ ताकि हमको समझने में आसानी हो। ये हमारा अफ्रीकी रीजन है, ये हमारा भारत, ये हमारा चाइना वाला रीजन ऊपर का, यहाँ पर श्रीलंका है, ये द्वीपीय चाप इंडोनेशिया, मलेशिया, और यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया है। आपके समझने के लिए आसानी रहेगी। लगभग यहाँ से हमारी भूमध्य रेखा जा रही है। मैं थोड़ा सा बताता चलूँ आप लोगों को।
कुछ इस तरीके से हमारी भूमध्य रेखा की स्थिति है। वर्षा के दिनों में क्या होता है, क्षमा करना, ग्रीष्म, जब उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है, यानी कि सूरज जो है विषुवत रेखा से ऊपर की ओर चमक रहा है। ये हमारा नॉर्थ हेमिस्फीयर है और ये हमारा साउथ हेमिस्फीयर है, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध। हम ये तो समझ ही चुके हैं कि हमारी जो पृथ्वी है अपने एक्सिस पर टिल्टेड है साढ़े तेईस डिग्री, इसलिए वर्ष में क्या है, सूर्य की स्थिति पृथ्वी के अलग अलग हिस्सों में जो सीधे चमकने की दशा है वो बदलती रहती है। ग्रीष्म ऋतुओं में उत्तरी गोलार्ध में जब सूर्य सीधा चमकता है तो उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु आती है और यहाँ पे क्या है, सूरज की किरणें सीधी पड़ती हैं। 21 जून को सूरज सीधा हमारे कर्क रेखा पर, सीधी किरणें कर्क रेखा पर पड़ती है। और हमारा पूरा भारतीय उपमहाद्वीप वाला जो रीजन है, इस पूरे रीजन में क्या होता है, पेशावर और जो बैकाल झील वाला रीजन है पूरा की पूरा, यहाँ पर टेम्परेचर की वजह से हम पहले चमच समझ चुके हैं इस बात को कि टेम्परेचर और प्रेशर, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दबाव और वायुमंडलीय जो सूर्य का शारीरिक जो तापमान है उसके बीच विपरीत संबंध है। तापमान अधिक होगा तो प्रेशर कम होगा। इस मैकेनिज्म को भी हम समझ लेते हैं कि क्यों कम होगा प्रेशर। आइए समझने के लिए देखते हैं। जैसे जहाँ, जैसे कोई इस, ये कोई जगह है पृथ्वी पर, यहाँ पर जितनी तेज़ सनलाइट आएगी उतनी तेज़ गर्मी पड़ेगी, और जितनी तेज़ गर्मी होगी तो गर्मी से इस स्थान विशेष की जो वायु है वो गर्म हो जाएगी। समझने के लिए मैं बता रहा हूँ आपको। और जब वायु गर्म हो जाएगी, जब यहाँ की पूरी एयर गर्म हो जाएगी तो वो होगी क्या, हल्की हो जाएगी। गर्म वायु हल्की होती है और हल्की वायु हमेशा ऊपर की ओर उड़ जाती है। तो यहाँ पर क्या है, कहीं ना कहीं जो वायु का स्तर है, जो एयर की प्रेजेंस है, वो कंपैरेटिवली जो वायु का दबाव है वो कम हो जाएगा। इसके कारण क्या है, टेम्परेचर जहाँ ज़्यादा होगा वहाँ वायु हल्की होकर उड़ जाएगी। इस कारण क्या होता है, वहाँ पर लो प्रेशर बन जाता है। वहीं जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है, सॉरी टेम्परेचर जहाँ पर कम है, टेम्परेचर कम होगा तो वो स्थान क्या होगा, ठंडा होगा। उसके संपर्क में आने वाली एयर भी ठंडी होगी और ठंडी जो वायु होती है वो अपेक्षाकृत भारी होती है और वायु का दबाव उस स्थान पर, उस स्थान पर वायु का जो जमाव है वो ज़्यादा होता है। इस कारण क्या है, प्रेशर भी जो होता है वायुमंडल का उस जगह पर हाई हो जाता है। इसीलिए low temperature high pressure, high temperature low pressure, समझ चुके होंगे आप, मुझे आशा है। तो इस पूरे रीजन में सूर्य के प्रकाश के कारण ग्रीष्म ऋतु में जब सूर्य यहाँ पर सीधा चमकता है, भयंकर गर्मियाँ पड़ती हैं हमारे पूरे उत्तरी भारत में, हम सब लोग इस बात को जानते भी हैं। साइबेरिया में बे, जो बैकाल झील है रशिया का, यहाँ पर पूरे जो पेशावर है पाकिस्तान में, यहाँ हमारा पूरा रेतीला मरुस्थल, तो ये बहुत ज़्यादा हीटेड हो जाता है। अभी हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पे एक बात मैं आपको ध्यान दिला देना चाहूँगा कि और भी इससे जुड़ी हुई और भी आप धारणाएं जिनको हम आगे समझेंगे। अभी हम केवल थर्मल जो थ्योरी है उसको हम देख रहे हैं। ये जब पूरा रीजन बहुत गर्म हो जाता है तो यहाँ पर लो प्रेशर बिल्डअप हो जाता है। अब उत्तरी गोलार्ध में है यहाँ पर लो प्रेशर, समुद्र में यहाँ पर दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर हमारे जो सर्दियाँ पड़ रही हैं, क्यों? क्योंकि सूरज की जो स्थिति है वो उत्तरी गोलार्ध में है और दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर ठंड पड़ी हुई है। तो हिंद महासागर में क्या है, एक हाई प्रेशर का निर्माण हो जाता है। और हवाओं की जो प्रकृति है, ये वायु की जो प्रकृति है वो क्या है, हमेशा हवाएँ हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं। ये सभी, ये वायुदाब प्रवणता का नियम भी है कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवाएँ चलेंगी। अब फेरल महोदय ने एक नियम दिया है, हम यहाँ पर पृथ्वी की एक स्थिति और बना देते हैं। ये तीन रेखाएँ मैं यहाँ पे बना रहा हूँ आपके समझने के लिए। ये हमारी ज़ीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, ये हमारी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ कर्क रेखा और ये हमारी साढ़े तेईस डिग्री साउथ मकर रेखा। हमारे भारत की स्थिति भी आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से, ये हमारी ज़ीरो डिग्री भूमध्य रेखा है और यहाँ से हमारी अप्रोक्सीमेटली कर्क रेखा जा रही है और कुछ इस तरीके से हमारी मकर रेखा की स्थिति यहाँ पर है। अब हम देख रहे हैं कि दक्षिणी जो हमारा दक्षिणी गोलार्ध है वहाँ पर हाई प्रेशर है। पूरी जो हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर वाला रीजन है, यहाँ पर भी हाई प्रेशर है क्योंकि अपेक्षाकृत यहाँ का जो तापमान है वो कम है और तापमान कम होने के कारण क्या होगा, यहाँ पर हाई प्रेशर बना हुआ है। हवाएँ इस ओर चलेंगी। फेरल महोदय कहते हैं कि जैसे ही हवाएं, फेरल के नियम के अनुसार जैसे इधर से आने वाली जो हवाएं हैं, व्यापारिक पवनें जो हैं, ट्रेड विंड्स, जैसे ही भूमध्य रेखा को पार करेंगी तो ये अपने पथ से दाईं ओर मुड़ जाएँगी। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, जैसे ही पवनें भूमध्य रेखा को पार करेंगी, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ये जो पवनें हैं अपने पथ से दाईं ओर मुड़ जाएँगी। जैसे इनको जाना यूँ था लेकिन अपने पथ से ही कुछ इस तरीके से मुड़ जाती हैं, दाईं ओर मुड़ जाती हैं। जब ये दाईं ओर मुड़ जाएँगी तो ये पवनें यहाँ से जब ये पवनें यहाँ से चलेंगी कुछ इस तरीके से, तो ये पवनें इस तरीके से अपने पथ से बाईं ओर मुड़ जाएंगी और लो प्रेशर की ओर। अब चूंकि ये जो पवनें हैं ये आ रही हैं समुद्री रीजन से, समुद्र के ऊपर से ये पवनें आ रही हैं, तो अपने साथ क्या है, बड़ी मात्रा में पानी की या जलवाष्प उठा के लेकर के आती हैं, पानी से रिच होती हैं, बिल्कुल ये मॉइस्चर फिल एयर होती है सारी की सारी। और यही हवाएं आकर के फिर पूरे इस भारतीय उपमहाद्वीप रीजन में, या हम कह लें कि उत्तरी गोलार्ध के जो मानसूनी जलवायु के क्षेत्र है वहाँ पर वर्षा होती है। तो ये जो थर्मल या तापीय सिद्धांत है मानसून का, ये हमको तापीय विषमता के आधार पर मानसून की स्थिति को दर्शाता है। ये तो हो गया हमारे मानसून के आने का टाइम। दूसरा जो है हमारा, अब लौटते हुए मानसून को समझते हैं उससे, तो उसी टाइप की पूरा फिनोमिना हम फिर से देख लेंगे। ये हमारा अरब प्रायद्वीप, ये हमारा भारत और ये हमारा चाइना वाला रीजन। अब परिस्थितियां बिल्कुल बदल चुकी हैं, ये शीतकाल आ गया है। अब क्या है, सूरज की जो स्थिति है वो दक्षिणी गोलार्ध में है, यहाँ पर गर्मियाँ पड़ रही हैं और दक्षिणी गोलार्ध में तापमान ज़्यादा है। तापमान ज़्यादा है तो प्रेशर यहाँ पर लो प्रेशर हो जाएगा। लो प्रेशर होने के कारण, और ये हमारा जो उत्तरी गोलार्ध है वहाँ पर तापमान कम है क्योंकि सूरज की स्थिति दक्षिणी गोलार्ध में है, तो हमारे भारतीय उपमहाद्वीप में और साइबेरिया रीजन बहुत ठंडा हो जाता है। तो इस पूरे रीजन में क्या है कि हाई प्रेशर बिल्डअप हो जाता है और हवाएं फिर कहाँ से कहाँ की ओर चलेंगी, इस तरीके से। जैसी भूमध्य रेखा को पार करेंगी इस तरीके से हवाएं आ रही हैं ट्रेड विंड्स, और भूमध्य रेखा को पार करके ये अपने पथ से दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, ये अपने पथ से बाईं ओर मुड़ जाएंगी कुछ इस तरीके से, फेरल के नियम के हिसाब से। तो ये जो पूरा मैकेनिज्म है मानसून का, ये किससे समझ में, ये यहाँ पर जो मेन फैक्टर है वो हमारे सामने क्या निकल के आ रहा है, टेम्परेचर। यानी कि मानसूनी हवाओं की जो उत्पत्ति है वो किसके कारण हो रही है, दोनों गोलार्धों में टेम्परेचर वेरिएशंस के कारण। हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर आ रही हैं। अब यहाँ पे एक बात और मैं आपको समझा दूं कि जब लौटता हुआ मानसून आता है तो आप यहाँ पर एक बात विशेष रूप से ध्यान दीजिए कि लौटता हुआ मानसून जो आएगा वो कहाँ से आ रहा है, पूरा की पूरा हमारे जो एशिया का रीजन है, ये इसके ऊपर वाला जो रीजन है, हमने ये मैप बनाया, इसके पूरे ऊपर वाला जो रीजन है वो पूरा स्थल भाग है। और स्थल भाग से जब ये पवनें आएंगी तो होगा क्या, सूखे स्थान से आएंगी तो पवनें अपने साथ पानी लाने में असमर्थ हो जाती हैं और इस कारण क्या होता है कि लौटते हुए मानसून से बारिश नहीं होती। हाँ, जिन पवनों में पानी शेष रह जाता है जब पवनें आई थी मानसून आने के समय जो थोड़ा बहुत पानी कहीं शेष रह जाता है तो वो यदा कदा यत्र तत्र थोड़ी बहुत हल्की फुल्की बारिश हो जाती है। जनरली लौटते हुए मानसून से भारत में बारिश नहीं होती। बस एक महत्वपूर्ण स्थान है जहाँ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। जब हम नदी तंत्र पढ़ रहे थे तब भी हमने देखा था कि कावेरी नदी में पानी की मात्रा दो बार बढ़ती है। जैसे हमारे हिमालयी नदियों में बढ़ती है, वैसे कावेरी नदी में पानी की मात्रा दो बार बढ़ती है। क्यों? क्योंकि वो नदी लौटते हुए मानसून से वर्षा प्राप्त करती है। कैसे? हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब कर लें। ये हमारा भारत, लौटता हुआ मानसून कुछ इस तरीके से यहाँ से वापस जाएगा। पूरे रीजन, ये पूरा का जो ऊपर का रीजन है ये स्थलखंड है। लेकिन कुछ पवनें जब यहाँ से निकलती हैं, क्योंकि हमारा ये जो रीजन है ये बंगाल की खाड़ी, वे ऑफ बंगाल, ये बंगाल की खाड़ी का रीजन है। श्रीलंका भी लौटते हुए मानसून से वर्षा प्राप्त करता है। क्यों? क्योंकि जो हवाएँ आ रही हैं वो बंगाल की खाड़ी से हवाएँ आ रही हैं और जाएँगी ये हवाएँ कहाँ होकर के? तमिलनाडु से। तो तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में एकमात्र तमिलनाडु ऐसा राज्य है जो लौटते हुए मानसून से विशेष रूप से वर्षा प्राप्त करता है, स्पेशली। तो मानसून, लौटते हुए मानसून से तमिलनाडु और उसके कुछ रीजन्स में वर्षा होती है, जिससे क्या है, कावेरी नदी का जलस्तर भी बढ़ जाता है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया भी है कि भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जो लौटते हुए मानसून से वर्षा प्राप्त करता है, तो वो है हमारा तमिलनाडु। अन्यथा अधिकांश भाग जो है वो लौटते हुए मानसून से वर्षा प्राप्त नहीं करता। तो ये पूरा मैकेनिज्म आपकी समझ में आ गया होगा कि किस किस प्रकार टेम्परेचर के वेरिएशन के कारण पूरा की पूरा हवाओं का मैकेनिज्म, ट्रेड विंड्स जो हैं वही मानसून पवनों के रूप में परिवर्तित होकर के, या हमने उनको परिवर्तित नाम दे दिया है मानसूनी पवनें। तो टेम्परेचर वेरिएशन ही इस पूरे सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये हमको बताता है तापीय सिद्धांत। तो ये हमारे मानसून की उत्पत्ति का तापीय सिद्धांत हुआ, लेकिन यहाँ पर इसकी कुछ सीमाएँ हैं। मानसून की इतनी सरल व्याख्या नहीं हो सकती। One of the most complicated system पूरी क्लाइमेटोलॉजी में जो है हमारा मानसून आता है। मानसून को समझना, आज भी मानसून की पूरी समझ जलवायु वेत्ताओं को नहीं है। तो ये सोलहवीं शताब्दी के आसपास ये पूरी अवधारणा का उदय हुआ कि भाई किस तरीके से बारिश आती है जाती है, अपने एक सीमा तक ही ठीक है। लेकिन अब हम देखते हैं, अगर हम इसकी आलोचना करें तो उसको इस बात से समझ सकते हैं कि एक तो अत्यंत सरलीकृत है ये, आलोचना की हम बात कर रहे हैं, अत्यंत सरलीकृत कर दिया है इसने पूरे मानसून सिस्टम को। दूसरी बात यह है कि हम ये पूरा मैकेनिज्म क्या है इसका, सूर्य की उत्तरायण और दक्षिणायन स्थिति के कारण ही दोनों गोलार्धों में टेम्परेचर के वेरिएशंस आ रहे हैं और उन्हीं के कारण क्या है, पवनों की दिशाओं में परिवर्तन हो रहा है। यही तो तापीय सिद्धांत कह रहा है हमारा, लेकिन वास्तविकता में जो परिस्थिति है इसके बिल्कुल अलग है। सूरज तो हर साल एक निश्चित समय पर उत्तरायण होता है, एक निश्चित समय पर वापस दक्षिणायन हो जाता है। लेकिन हम बात करें यहाँ पर हमारे मानसून सिस्टम की, तो मानसून सिस्टम हम देखते हैं कई बार कि किसी वर्ष मानसून जो है वो बहुत अच्छा रहता है, किसी साल बहुत बारिश होती है, किसी साल बहुत कमज़ोर होता है, बहुत सारे हिस्सों में सूखा पड़ जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं कुछ और फैक्टर और हैं जो तापीय स्थिति के अलावा भी पूरे मैकेनिज़्म को, मानसून के मैकेनिज़्म को प्रभावित कर रहे हैं। यानी कि केवल तापीय वेरिएशंस के कारण ही जो मानसून है उसका पूरा सिस्टम नहीं चल रहा है, इसके अलावा कुछ और फैक्टर हैं जो इस पूरे सिस्टम को निर्धारित कर रहे हैं, उसमें सहायता दे रहे हैं, जिनके ऊपर इस पूरे सिद्धांत में कोई फोकस नहीं किया हुआ है। बहुत ही साधारणीकृत सिद्धांत है। अब इसकी कोई मान्यता, इसको वर्तमान समय में मान्यता भी प्राप्त नहीं है, परंपरागत सिद्धांत के अंतर्गत आता है। इसमें जुड़े हुए कुछ अब हम अलग-अलग सिद्धांतों को और आगे समझेंगे। अब हम पढ़ेंगे मानसून की उत्पत्ति के गतिक सिद्धांत। वीडियो लंबा हो जाएगा, अगली वीडियो में हम मानसून की उत्पत्ति के अगले सिद्धांत के बारे में चर्चा करेंगे। बहुत धन्यवाद।